हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम और मैं बात करने वाला हूँ अपना आज के लिए जो सीपीएल का मैच रहेगा एकदम सुबह सुबह बढ़िया एकदम जल्दी जल्दी। आप क्या इस मैच के रिलेटेड प्रेडिक्शन है, क्या आज के लिए टीम बन सकती है, कौन से प्लेयर रहेंगे कौन से नहीं, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो, क्योंकि देखो सीपीएल के अब आगे तक के जो फाइनल तक के मैचेस हैं ना ओपन कवर करने वाले, तो मिस बिल्कुल नहीं करने। और साथ ही साथ अब तो जो है कहीं ना कहीं यार वो जो मेन इंटरनेशनल मैचेस अपने वो भी शुरू हो चुके हैं, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड का जो सीपीएल के बाद में जो वीडियो आएगा, तो कहीं ना कहीं हो गए ना इंपॉर्टेंट मैचेस। तो सब्सक्राइब करके रखो और साथ साथ Telegram Channel भी ज्वाइन करके रखो, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा कहाँ, डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। टाइटल पर क्लिक करोगे वीडियो का, डिस्क्रिप्शन ओपन, डिस्क्रिप्शन में लिंक, उस पर क्लिक करना है, ज्वाइन कर लेना है, बड़ा सिंपल सी चीज़ है। अब ज़रा एक और सिंपल चीज़ देख लेते हैं, तो यहाँ पर क्या रहता है मैच के रिलेटेड। मैच नंबर बारह सुबह साढ़े चार बजे रहेगी मैच की हेडलाइन और डेरेन सैमी क्रिकेट स्टेडियम जो रहेगा ग्रोस आइलैंड सेंट लूसिया में जो मुकाबला रहने वाला है। अब कहने को तो सेंट लूसिया का होम ग्राउंड है, बट वो सबसे ज़्यादा मैचेस यहीं पर आ रही है ये टीम। अब वैसे दोनों टीम की अगर बात भी की जाए तो त्रिनबागो जो है वो अब तक दो मैचेस खेले, पहला जीते थे दूसरा हार गए। और अगर इनकी बात की जाए जो कि सेंट लूसिया की टीम है, तो ये अभी इस साल कहीं ना कहीं थोड़ा ठीक फॉर्म में दिख रहे हैं। हालांकि पिछला मैच हार कर आए वो बड़े बुरे तरीके से, बट उससे पहले के जो दो मैचेस थे वो काफ़ी अच्छे इन्होंने खेले थे। अब ओवरऑल इस ग्राउंड की क्या कहानी रहती है, ज़्यादातर देखो यहाँ पर ना टारगेट चेज हो जाता है। अड़तीस मैचेस हुए, तेईस बैटिंग सेकंड ने जीते, पंद्रह जीते बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने। एवरेज स्कोर भी वन सिक्सटी वन के आसपास है, तो काफ़ी एक डिसेंट जो स्कोर है वो देखने को यहाँ से मिल जाता है। अब वन नाइन्टी से ऊपर थोड़े से कम बने हैं स्कोर, ज़्यादातर जो स्कोर है ना वो आप देखोगे तो वन फिफ्टी टू वन सेवेंटी के बीच में रह जाते हैं, या फिर अगर उससे ऊपर गया तो one seventy two one eighty nine. Last match तो कहीं ना कहीं देखा गया था कि बैटिंग करनी थोड़ी सी मुश्किल यहाँ पर जो है वो लग रही थी, जहां पर सिर्फ सौ ही रनों पर जो सेंट लूसिया की टीम है वो ऑल आउट हो गई थी। गुयाना ने चार विकेट गंवाए थे, बट दस ओवर में टारगेट चेज कर दिया था, चार विकेट पेस के थे और उस मैच में दस विकेट जो है स्पिन ने निकाले थे। अब इससे पहले जो मैच हुए थे ना वो हुए थे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के टाइम पर, ठीक है, जहां पर इंडिया ऑस्ट्रेलिया का हुआ था। तो ये मैच तो अब आपको याद ही होगा, इसका तो मेरे को बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि भाई इंडिया ने बहुत बढ़िया बैटिंग की थी, ऑस्ट्रेलिया को फिर हरा दिया था। नौ विकेट उस मैच में पेस के थे, तीन विकेट उस मैच में भी जो है स्पिनर्स को मिले थे। अब ऑस्ट्रेलिया के तो आपको स्पिनर्स के विकेट देखने को मिलते नहीं, क्योंकि उनके पास में स्पिनर वही एक एडम जैम्पा होता था, बाकी और कोई बॉलिंग कराता नहीं था, ठीक है। तो ज़्यादातर विकेट जो है पेसर्स के हैं, बट जहाँ जिस टीम में स्पिनर्स हैं और स्पिनर्स बॉलिंग कराते हैं वहाँ पर आपको स्पिनर्स के विकेट देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि वेस्ट इंडीज़ इंग्लैंड वाला मैच था, चार विकेट स्पिन के थे। साउथ अफ्रीका इंग्लैंड का मैच था, चार विकेट स्पिन के थे। इन दोनों में तो बहुत अच्छे अच्छे स्पिनर है, दस विकेट थे। इसमें इंडिया के पास में स्पिनर थे, उन्होंने तीन विकेट निकाले थे। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो स्पिनर फ्रेंडली भी है, कहीं ना कहीं विकेट रहती है, बट बहुत ज़्यादा नहीं, पेसर्स भी अच्छा काम करते हैं। बट ये एक ऐसे विकेट है जहाँ पर पेसर्स प्लस स्पिनर दोनों अच्छा करते हैं। और एक और जो एक हिडन चीज़ और बताता हूँ, लास्ट टाइम भी मैंने जब ग्रोस आइलैंड पर मैच था जो कवर किया था और एक नाम लिया था नूर अहमद बहुत बढ़िया कर गया था, तीन विकेट निकाले, चाहे टीम उसकी हार गई थी बट स्टिल उसने चार में से तीन विकेट यहाँ से निकाल दिए थे, क्योंकि इस ग्राउंड पर जो लेफ्ट आर्म चाइनामैन है, ऐसे बॉलर जो है अच्छा करते हैं यहाँ पर, ठीक है। लेफ्ट आर्म चाइनामैन बॉलर हुए, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हुए, एक बॉलर जो है काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पर बॉलिंग करते हुए आपको दिख जाते हैं, तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट बनेंगे। और उसके अलावा यहाँ से विकेट्स की अगर बात की जाए तो स्कोर सबसे पहले स्कोर देखो 163 यहाँ पर बना था, 180 वहाँ पर बना था, वहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा गया। इस जो शुरुआत हुई है वो थोड़ी सी कम पे हुई है। बाकी आज के लिए मोस्ट प्रोबेबली पिच थोड़ी सी अलग रहने वाली है इस वाले पिच से, तो हो सकता है आपको ये one one sixty two one seventy के बीच में कहीं ना कहीं आपको स्कोर देखने को मिल जाए। बाकी विकेट का ऐसा हाल है कि भाई इक्कीस विकेट स्पिन के हैं, बाईस विकेट पेस के हैं, जिसमें कि विकेट जो है वो दोनों इनिंग में ही बराबर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में आते हैं ज़रा सेंट लूसिया की Playing11 के ऊपर। तो सेंट लूसिया की तरफ से जब हम Playing11 की बात करें तो फिर वहाँ से दिखेंगे Johnson Charles, Faf du Plessis, जो कि अभी तक बोल सकते हैं ठीक ठाक फॉर्म में रहे। हालांकि प्लेसिस ने कुछ ज़्यादा रन बनाए नहीं है, बट इस टूर्नामेंट के शुरू होने से पहले काफ़ी अच्छी फॉर्म में प्लेसिस था। बाकी प्लेसिस ऐसा खिलाड़ी है जिसको कहीं ना कहीं हम ड्रॉप तो नहीं कर सकते। एक सी वी सी भी ऑप्शन रहेगा बट थोड़ा सा रिस्की है। जॉनसन चार्ल्स एक मैच बारह, एक मैच में सैंतालीस, एक मैच में रन बनाए इन्होंने उन्नीस। उससे पहले फॉर्म इनका भी मैं बोल सकता हूँ कि काफ़ी ठीक ठाक चल रहा था। तो कुल मिला के दोनों ओपनर्स टीम में रखने लायक तो हैं, सीवीसी के लिए थोड़ा सा रिस्क यहाँ से रहने वाला है, स्पेशली फाफ डु प्लेसिस को लेके। बाकी एक चीज़ है कि अगर दोनों ओपनर ले रहे हैं तो फिर अगस्त को ज़्यादा पिक करने का ऑप्शन बनता नहीं है। रिसेंट फॉर्म भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है, छः बनाए, सत्ताईस बनाए और एक मैच में था दस। बाकी भानुका राजपक्षे पहले मैच बैटिंग बहुत बढ़िया की थी 68, बट आगे के जो दो मैचेस थे सात और नौ रन ही यहाँ से बना पाए। और आज के लिए तो लेफ्ट हैंडर बैटर के लिए तो मैं बोलूँगा बहुत ही ज़्यादा मुसीबतें रहेंगी। क्यों? सामने भाई साहब सुनील नारायण है, वो वैसे बैट्समैन को नचा नचा के मारते हैं। तो भानुका राजपक्षे हुए, अगस्त्य हुए, तो I don't think बहुत ज़्यादा कुछ खास यहाँ से करने वाले हैं। इवन राजपक्षा का तो जो रिकॉर्ड है वो अगेंस्ट ऑफ ब्रेक बॉलर वैसे ही बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। उसके बाद में बारी आती है फिर रोस्टन चेज की। हालांकि सामने भी आपको लेफ्ट हैंडर्स देखने को मिलते हैं, तो उस वजह से एक चांस बनेगा कि आपको रोस्टन चेज बॉलिंग कराते हुए नजर आ जाएगा, जो कि उसने पहले दो मैचेस में कराई भी है। बैटिंग से ज़्यादा कुछ खास नहीं किया, चार रन और दो रन ही है, बट अगर बॉलिंग देखा जाए तो उसमें एक विकेट है और मे बी प्रेशर बनाने का काम जरूर रोस्टन चेज कर सकता है। अब विकेट्स वाली उम्मीद तो मैं नहीं करूँगा, रिसेंट फॉर्म भी कोई उतना अच्छा यहाँ से रोस्टन चेज का रहा नहीं है। देन यहाँ से टिम शीफर्ट पहले मैच में 64, दूसरे में भी अच्छी बैटिंग की थी 26 नॉट आउट। तीसरे में कहीं ना कहीं टिम शीफर्ट का बल्ला उतना चला नहीं, बट स्टिल टिम शीफर्ट फिलहाल के लिए जैसी फॉर्म में है या जिस तरीके से बैटिंग कर रहा है, डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट पिक में ज़रूर आप कंसिडर कर सकते हो। उसके बाद बारी आती है फिर डेविड वीस की। लास्ट मैच तो बॉलिंग करने का मौका मिला नहीं, बट उससे पहले जो फॉर्म था वो काफ़ी ज़्यादा ठीक देखने को मिला था। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों तरह में पता है कि डेविड वीस बैटिंग भी अच्छी कर लेता है, तो वहाँ से भी पॉइंट ज़रूर इनके तरफ से आ सकते हैं। बाकी बॉलिंग तो करेगा ही। रिसेंट फॉर्म दो विकेट पहले मैच में थे, दूसरे में एक विकेट, तीसरे में रन तो जीरो बनाए थे, बट बॉलिंग करने का इनको मौका मिला नहीं, तो फिर वहाँ से तो आप कुछ कह नहीं सकते। बाकी देन यहाँ से कैरी पियरे दो मैचेस, पहले में एक विकेट, दूसरे में जीरो, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, अगर रखते हो तो एक डिफरेंशियल ज़रूर रहेगा, ध्यान रखना। इवन खैरी पियरे का रिकॉर्ड भी ठीक है सामने वाली टीम के अगेंस्ट में। उसके बाद में बारी आती है अल्जारी जोसेफ, ठीक ठाक बॉलिंग की है, 2 विकेट इनके नाम है। मैथ्यू फोर्डे लास्ट मैच वैसे 31 इसने रन बनाए थे। विकेट्स की बात करें तो खाता थोड़ा सा खाली देखने को मिलता है और हो सकता है मैथ्यू फोर्डे को इस मैच में रिप्लेस भी कर दिया जाए, क्योंकि भाई साहब गुरबाज ने भाई बहुत छक्के मार दिए यहाँ से मैथ्यू फोर्डे को, तो वो एक चीज़ है। तो यहाँ से चांसेस है कि मैथ्यू फोर्डे अभी उतना कुछ खास परफॉर्मेंस भी नहीं आ रहा है तो रिप्लेस हो सकता है। हालांकि बॉलर अच्छा है तो ग्रैंड लीग अगर खेलता है तो ग्रैंड लीग में ज़रूर आप इसके ऊपर रिस्क ले सकते हो मिनी ग्रैंड लीग में, बट स्मॉल लीग के लिए थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन तो रहेगा। और उसके बाद में बारी आती है नूर अहमद, जो कि ऑब्वियसली मस्ट पिक है। पिछले दोनों मैचेस में भाई सब दो दो विकेट भी निकाल दिए। बाकी आप एक चीज़ कर सकते हो, यहाँ से आप खैरी पियरे नूर अहमद ना ले पाओ तो सिर्फ नूर अहमद ले लोगे तो भी काम चल जाएगा। लेफ्ट आर्म चाइना मैन अपने पास में हो ही जाता है, ऐसा नहीं है ज़रूरी कि भाई सारे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और लेफ्ट आर्म चाइना मैन को टीम में भरना है, वो वाली चीज़ भी नहीं है, ठीक है। जिनकी फॉर्म अच्छी है उनको ले तो ज़्यादा बेहतर है, तो उसमें फिर नूर अहमद का नाम है। तो यह है सेंट लूसिया किंग्स की तरफ से जो पूरी Playing 11 है। अब उसके अलावा अगर इनके बेंच की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा बड़ा तो बेंच नहीं है। मिकेल गोविया है off break bowler, Aaron Jones इनके पास में है बट चांसेस कम है यहाँ से खिलाने के। उसके बाद में खैरी कैम्पेबल है एंड नेक्स्ट अगर बात की जाए तो मैकेनिक क्लार्क देखने को मिलते हैं। इनका जो रिसेंट फॉर्म है वो लिस्टे का है, जहाँ पर इन्होंने विकेट्स वगैरह ठीक ठाक बोल सकते हैं निकाल रखे हैं। उसके बाद में यहाँ से सेड्रिक डिस्कार्टे है, left hand bat left arm pacer. आ, कुछ मैचेस में बैटिंग अच्छी की है, कुछ में बॉलिंग बहुत बढ़िया की है, तो कुल मिला के रायता बनाया हुआ है। <laughs> उसके बाद में नेक्स्ट आती है यहाँ से जोहान जरेमिया। इनका जो रिसेंट होम है फर्स्ट क्लास क्रिकेट का देख रहे हो, लिस्ट ए का या टी ट्वेंटी वगैरह का नहीं था, तो फर्स्ट क्लास क्रिकेट में रन्स वगैरह है कुछ इनिंग में, लाइक इकतालीस एंड इक्यावन, उसके बाद में दो तीन मैचेस लगातार फ्लॉप, देन बत्तीस का स्कोर है और एक मैच में अस्सी और बाईस बनाए हुए, तो ठीक ठाक एक बैटर जो हमें देखने को मिल जाता है। बाकी चांसेस क्या है चेंज होने के, देखो यहाँ से हो सकता है कि मैकेनिक क्लार्क को टीम खिला ले या फिर डस्काटे को टीम खिला ले, किसकी जगह पर, मैथ्यू फोर्डे की जगह पर। तो ये हो जाती है सेंट लूसिया की तरफ से जो पूरी Playing 11 है। बाकी बॉलिंग कौन कौन करेगा, देखो बॉलिंग में ऐसा है नूर अहमद, मैथ्यू फोर्डे, जोसेफ हो गया, उसके बाद में खैरी पियरे हो गए, चार बॉलर ही हो जाते हैं, पांचवा रहेगा बीस और छठा रहेगा यहाँ से रोस्टन चेस। तो कुल मिला के ये छह बॉलर्स आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे, जिसमें कि यहाँ से लास्ट मैच में क्या हुआ था, वैसे लास्ट मैच में बॉलिंग जैसा मैंने बताया ज़्यादातर ज़्यादा नहीं तो की नहीं थी, बट ऐसा है कि नूर अहमद हुआ, रोस्टन चेज हुआ, ये आपको बॉलिंग करा बॉलिंग कराने आएंगे मिड ओवर्स में, ठीक है। उसके अलावा यहाँ से खैरी पियरे हो सकता है जो भाई एक ओवर शायद मेरे को लगता है कि सोलह से बीस के बीच में आ सकता है, बाकी मोस्टली मिड ओवर्स में ही रखना। और शुरुआत में मैथ्यू फोर्डे प्लस जोसेफ डाल सकते हैं, साथ ही साथ डेथ में जोसेफ प्लस डेविड वीस डाल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ से त्रिनबागो नाइट राइडर, जो कि काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल टीम जो है सीपीएल की रहती है। पिछला मैच हालांकि हार गए और मैं बोलूँगा कि जहाँ से ये हार रहे थे ना वहाँ से अच्छे खासे मार्जिन से हारने चाहिए थे, बट हारे कितने से, सिर्फ और सिर्फ छः रनों से, इसलिए तो टीम बढ़िया है। देखो यहाँ से एंड्रस गोस को ओपनिंग कराया गया, जैसन रॉय को बाहर भेजकर, जो कि काफ़ी सक्सेसफुल भी रहा। रिसेंट फॉर्म गोस का ठीक ठाक सा रहा है, आ, कुछ मैचेस अगर देखे जाए तो। बाकी पहले मैच में भी इन्होंने थर्टी नाइन बनाए, Sunil Narine last match batting तो उतनी अच्छी रही नहीं, जीरो बनाए थे, आज के लिए हो सकता है आपको रन देखने मिल जाए, बट दोनों मैचेस में जो परफॉर्मेंस है बढ़िया रहा है नारायण का। अड़तीस रन दो विकेट, जीरो रन दो विकेट, और जिस पिच पर स्पिन हो रही हो वहाँ पर तो भाई साहब हसरंगा नारायण जैसे ना मैं बोलूँगा कि ऐसा मन में ना लड्डू फूट जाते हैं ऐसे बॉलर्स के, अगर पिच पर स्पिन देख ले तो, ठीक है। तो वैसा ही है सुनील नारायण आज के लिए अच्छी बॉलिंग करता हो आपको नजर आ सकता है, तो सामने वाली टीम में थोड़ा संभल कर ही खेलेगी। बाकी उसके बाद में निकोलस पूरन, निकोलस पूरन आजकल ऐसा खेलता है ऑल इन और ऑल आउट, या तो बहुत अच्छा कर देगा या बहुत ही ख़राब कर देगा। तो स्मॉल लीग के लिए तो ऑब्वियसली एक सीवीसी टाइप ऑप्शन रहेगा अपने लिए, स्मॉल लीग में मस्ट पिक भी बनेगा, वहाँ आप ड्रॉप नहीं कर सकते। जिस तरीके के फॉर्म सिर्फ अभी नहीं जो इस साल चल रही है निकोलस पूरन की। बट जब बात आती है ना ग्रैंड लीग की तो ट्राई करना आप एक दो टीम में ड्रॉप करके कुछ कॉम्बिनेशंस बनाने का, क्योंकि देखो अगर ऐसा परफॉर्मेंस आ जाता है ना तो कहीं ना कहीं आपकी वो टीम भी अच्छा कर जाती है। क्यों? क्योंकि 90% से ज़्यादा लोगों ने यहाँ से निकोलस पूरन को ले रखा है, 70 से ज़्यादा का कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा, तो इन केस अगर फ्लॉप हो जाता है तो आपकी हो सकता है बाकी टीम फ्लॉप हो, बट वो जो एक दो टीम रहेगी वो बहुत अच्छे रैंक पे आ सकती है, ठीक है। तो ग्रैंड लीग में ज़रूर आप ये चीज़ ट्राई कर सकते हो, बाकी ऐसा नहीं कि ड्रॉप ही कर दो, कुछ टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने। शकेरे पेरेस लास्ट मैच की बैटिंग से तो कहीं ना कहीं देखो ऐसा है कि डिसेंट बैटर ये लगे थे। आ, बाकी रिसेंट फॉर्म की इनकी बात की जाए तो फर्स्ट क्लास क्रिकेट जो है उसमें भी कुछ एक दो पारियाँ इनकी बढ़िया है, और रिसेंट फॉर्म पहले में तेरह, दूसरे में रन बनाए इकतीस। बाकी उसके बाद में यहाँ से कैसे कार्टी बैटिंग बहुत बढ़िया चल रही है कार्टी की, एक मैच में थर्टी फोर, दूसरे में थर्टी सेवेंटी थ्री, उससे पहले रिसेंट फॉर्म वो भी ठीक ठाक देखने को यहाँ से मिला था। तो डेफिनेटली कैसे कार्टी अपने पास में बैटिंग सेक्शन से एक ऑप्शन तो रहेगा यहाँ से पिक करने के लिए। जिस टीम में आप विकेट कीपर सेक्शन में रिस्क ले लो ना, क्योंकि आज के लिए विकेट कीपर सेक्शन बहुत बड़ा है और सारे विकेट कीपर इंपॉर्टेंट बनते हैं, तो ऐसा है कि अगर विकेट कीपर में आप रिस्क ले रहे हो किसी के ऊपर तो मेक श्योर आप कैसे कांटे को पिक कर सकते हो यहाँ से, काफ़ी अच्छा और एक काफ़ी डिफरेंशियल पिक रहेगा। उसके बाद में कैरन पोलार्ड है, अब बैटिंग थोड़ी सी नीचे आ रही है पोलार्ड की, बाकी आपको पता है पोलार्ड अगर चला तो बहुत अच्छा चल जाता है, बट दिक्कत यह है कि स्मॉल लीग में मैनेज बहुत मुश्किल होगा पोलार्ड को करना, ठीक है। लेने लायक ऑप्शन है, बट वैसा ही है कि और भी बहुत सारे अपने पास में अच्छे ऑप्शन इस मैच में बनेंगे, तो अगर देखा जाए थोड़ा प्रैक्टिकली सोचा जाए तो पोलार्ड को लेना आज के लिए मुश्किल रहेगा, तो स्मॉल लीग के लिए आई थिंक फिर उतना इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता है। बट हाँ मिनी ग्रैंड लीग, ग्रैंड लीग में डेफिनेटली आप वहाँ पर मिस नहीं करना, किसी ना किसी टीम में पिक कर लेना पोलार्ड को, क्योंकि और स्पेशली उनमें करना जिसमें आप टॉप ऑर्डर को फ्लॉप सोच रहे हो, ठीक है। जैसे कि लास्ट मैच में नारायण पूरन फ्लॉप हुए थे तो पोलार्ड सही कर गया था, तो वैसा अगर कुछ आप करो टॉप ऑर्डर को ड्रॉप करके तो पोलार्ड जरूर रखो फिर तो। उसके बाद में रसल है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, एक ही मैच खेला हालांकि पहला नहीं खेला था, दूसरा में आठ रन जीरो विकेट, बट हाँ टीम में ठीक है, ले सकते हो। सी वी सी के लिए मैं उतना कन्विंस नहीं रहूँगा फिलहाल के लिए, तो भाई रसल को बनाने के लिए टीम में लेने के लिए ठीक है।
उसके बाद में टेरेंस हिंस लास्ट में चार ओवर कराए थे, एक एक विकेट अभी तक दोनों मैच में है। अकील हुसैन पहला मैच खेला नहीं था, दूसरे में रहे जीरो विकेट। हालांकि अकील हुसैन का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, हो सकता है शुरुआत में एक ना एक विकेट भी यहाँ से अकील हुसैन निकाल दे। बाकी वकार सलामखिल बॉलिंग अच्छी चल रही है, लेफ्ट क्या बोलते हैं वो लेफ्ट आर्म चाइनामैन, और यहाँ से हमारे पास में Akeal Hosein left arm orthodox. Joshua Little left arm fast bowler, पहले मैच में दो विकेट दूसरे में जीरो। मैनेज कर पाओ तो बिल्कुल यहाँ से रख लेना, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है लिटिल को लेके। चांस है कि शुरुआत में या डेथ में विकेट मिल सकती है एक ना एक। तो बेंच की बात की जाए तो बेंच में देखो इनके पास में देखो वैसे अगर बेंच देखा जाए ना तो भाई है चार पांच प्लेयर्स का। जेडन सील्स, टिम डेविड रहेगा नहीं अभी के लिए, ठीक है। जेडन सील्स हो गया, रॉय हो गया, ब्रावो हो गया, एडवर्ड हो गया, ठीक है। ये चार इनके पास में अगर देखा जाए तो बेंच में है, जिसमें चेंजेस की उम्मीद मेरे को लगती नहीं है। वैसे त्रिनबागो की टीम में कोई भी यहाँ से रहने वाली है, क्योंकि जो दूसरे उनके खिलाड़ी हैं जो इनएक्सपीरियंस हैं उन्होंने भी अच्छा ही किया, तो चांस कम ही रहेंगे और एक्सपीरियंस वालों के बाहर ज़्यादा करते नहीं है। अली खान और यहाँ से मार्क डयाल का बिल्कुल भी कंफर्म नहीं है भाई ये स्कोर के साथ में है कि नहीं है। बाकी आप रिसेंट फॉर्म इनका देख सकते हो। ऊपर से अगर देखा जाए तो ब्रावो एक डिसेंट ऑप्शन बनता है अगर खेलता है तो, और उसके बाद में जेडन सील्स काफ़ी बेहतर ऑप्शन बनेगा इन केस अगर खेलता है तो। बाकी इनके ओवर की अगर बात की जाए, अकील हुसैन जो वो नई बॉल के साथ में बॉलिंग करता है, बट आजकल ज़्यादा ओवर नहीं कर रहा है, सिर्फ एक दो ओवर ही करके रह जाता है, बाकी ओवर्स फिर इसके मिड में आते हैं। रसल और लिटिल यहाँ से जो है वो पावर प्ले में भाई बॉलिंग कर सकते हैं। उसके अलावा टेरेंस हिंस हो गया, सुनील नारायण हो गया, वकार सलामखिल हो गया, स्पेशली टेरेंस हिंस, वकार सलामखिल और यहाँ से सुनील नारायण, ये आपको मिड ओवर में बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। हिंस जो है वो डेथ में भी डालता है, ठीक है, इसका खाता थोड़ा डेथ में भी जाता है। लिटिल भी एक ओवर डेथ में लेके आता है, और यहाँ कहाँ चला गया, यस, रसल का भी जो है वो एक ओवर यहाँ से डेथ में आ सकता है। आगे अगर बॉलिंग आगे अगर बात की जाए तो अड़तीस मैचेस खेले हैं सेंट लूसिया ने, इस ग्राउंड पर जीते हैं मात्र तेरह, हारे हैं कितने इक्कीस। तो इन्हीं का होम ग्राउंड है, बट यही ज़्यादा अच्छा नहीं खेलते हुए नजर आए हैं। और उसके अलावा नौ मैचेस खेले हैं यहाँ से त्रिनबागो ने, चार जीते हैं, दो हारे हैं, तीन मैच ऐसे हैं जो कि नो रिजल्ट रहे हैं। और बारिश की वजह से वैसे मैच हो सकता है थोड़ा सा लेट वगैरह भी हो जाए, बट चांस है कि पूरा मैच हो जाएगा, ठीक है, तो उसकी दिक्कत लेना मत। बाकी अगर उसके अलावा बात की जाए चार्ल्स, तो 33 मैचेस में 1020 रन है भाई साहब चार्ल्स के इस ग्राउंड पर, जहां पर एवरेज है 34 का। कैरन पोलार्ड नॉट आउट रहा है, ध्यान रखना, इसलिए एवरेज थोड़ा ज़्यादा है, बट रन भी काफ़ी ठीक है पोलार्ड के नाम, 15 मैच में 548 रन है। निकोलस पूरन के नाम 13 मैच में तीन सौ उनसठ बत्तीस का एवरेज है। रसल ने 14 मैच में मात्र और मात्र 219 रन ही जो है वो इस ग्राउंड पर बनाए हुए हैं, तो बैटिंग से तो रसल ने उतना कुछ खास किया नहीं है। डुप्लेसिस सात मैच में 201 रन है डुप्लेसिस के नाम। रोस्टन चेज ने सात मैच में बनाए हैं मात्र 116, और डेविड वीस भी है जहां पर उन्होंने पांच मैच में भाई 77 रन जो है वो बना रखे हैं। तो ये रहते हैं हमारे जो वेन्यू लीडर्स हैं बैटिंग सेक्शन से।
बॉलिंग की अगर बात की जाए तो उसमें यहाँ से नाम आता है किसका, अल्जारी जोसेफ, 11 मैचेस में 16 विकेट है जोसेफ के नाम इस ग्राउंड पर। एवरेज स्ट्राइक रेट दोनों काफ़ी ठीक है। रसल की बात की जाए 16 मैच में 16 विकेट रसल के नाम भी है। एवरेज तो थोड़ा 23 का है, बट अगर स्ट्राइक रेट देखा जाए तो वो वहाँ पर काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। ब्रावो 14 मैच में 11 विकेट है। कारण पोलार्ड ने 18 मैचेस खेले इस ग्राउंड पर, ठीक है, और जिसमें 15 में तो उसने बैटिंग की और 9 मैचेस ऐसे हैं जहां उसने बॉलिंग की है, तो 9 मैच में 8 विकेट है पोलार्ड के नाम। मैथ्यू फोर्ड है 4 मैच में 7 विकेट, रोस्टन चेज 7 मैच में 7 विकेट, और जिसका रहता है सबसे ज़्यादा सरप्राइजिंग रिकॉर्ड वो है सुनील नारायण, क्योंकि सुनील नारायण के जो विकेट है वो इस ग्राउंड पर थोड़े से कम रहे हैं। तो ग्रैंड लीग में आप डेफिनेटली रिस्क ले सकते हो ड्रॉप करके, बट I think ये रिकॉर्ड आज के लिए बदल सकता है, चूंकि पिच पर स्पिन है तो उस चीज़ का फ़ायदा नारायण को मिल सकता है। बट एक चीज़ ये भी है कि हो सकता है नारायण को थोड़ा संभल कर खेल जाए तो विकेट ना भी मिले, बट चूंकि ओपनिंग करेगा, साथ साथ 4 ओवर डालेगा, स्पिन को मदद भी है, तो एक डिफॉल्ट कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाला है। ग्रैंड लीग में ज़रूर आप ट्राई करना ड्रॉप करने का, ठीक है। आ, बाकी 24 मैचेस हो चुके हैं, त्रिनबागो वन साइडेड यहाँ पर डोमिनेशन करती हुई दिखी है। 24 में से 16 जीते हैं त्रिनबागो ने, 6 ही माता आज तक जो है सेंट लूसिया जीत पाई, और 2 मैच ऐसे हैं जो कि नो रिजल्ट देखने को मिले। अब पिछले अगर हम कुछ हेड टू हेड मैचेस की बात करें और कौन से कॉमन प्लेयर्स देखने को मिल अब पिछले अगर हम कुछ हेड टू हेड मैचेस की बात करें और कौन से कॉमन प्लेयर देखने को मिलते हैं, तो यहाँ से नाइनटीन ऑफ सितंबर को मैच हुआ जहां पर सेंट लूसिया ने बनाए 147, त्रिनबागो ने बनाए 146। जीता कौन? सेंट लूसिया जीता था, ठीक है। चार्ल्स ने उस मैच में 54, डेविड वीस के उस मैच में 33 थे, 3 विकेट रोस्टन चेज के, 2 विकेट थे अल्जारी जोसेफ के। पोलार्ड ने उस मैच में बनाए 34, रसल के 23, 19 थे नारायण के, 2 विकेट नारायण और 1 विकेट यहाँ से किसने निकाला? रसल ने निकाला। 2023 में इन दोनों टीम के बीच में 2 मैचेस हुए जहां पर सेंट लूसिया ने बनाए 167, अगेन यहां से त्रिनबागो हार गई थी डू प्लेसिस के 57, चार्ल्स अगेन परफॉर्मेंस 37, और खैरी पियरे ने इस मैच में 4 विकेट निकाल दिए थे। जोसेफ का 1 विकेट, रोस्टन चेज अगेन आप देखो 2 विकेट के साथ में था। बाकी मार्क डेल उस मैच में 33, पोलार्ड के 34 थे, 2 विकेट ब्रावो, 2 विकेट अगेन यहाँ से रसल के नाम। उसके बाद में अगर बात की जाए इलेवंथ ऑफ सितंबर को जो मैच हुआ जहां पर सेंट लूसिया ने बनाए 167, यहाँ पर त्रिनबागो ने जो है वो टारगेट चेज कर दिया। तो, तो पिछले 3 मैचेस अगर देखे जाएं, 2 सेंट लूसिया 1 त्रिनबागो के खाते में। रोस्टन चेज 32, चार्ल्स ने 13 बनाए, जोसेफ के नाम अगेन यहाँ से देखा जाए तो 2 विकेट और चेज के नाम यहाँ से 1 विकेट था। बाकी उसके अलावा मार्क डेल 57, रसल 29, 1 विकेट सील्स, 1 नारायण और 1 विकेट यहाँ से सलम किल का। तो कुल मिला के अगर आप कॉमन प्लेयर्स देखने जाओगे तो वहाँ से एक तो हो जाता है चार्ल्स, दूसरा जोसेफ, तीसरा यहाँ से रोस्टन चेज है, चौथा मार्क डेल, बट खेलने के चांसेस मार्क डेल के नहीं रहेंगे तो ध्यान रखना। बाकी रसल हो गया जो कहीं ना कहीं वो कॉमन ऑप्शन में आ जाता है। तो ये कुछ कॉमन प्लेयर्स है जो अपने को यहाँ से परफॉर्म करते हुए दिख जाते हैं।
उसके अलावा अगर बात की जाए प्लेयर बैटल की तो देखो निकोलस पूरन जो है वो रोस्टन चेज के अगेंस्ट में बहुत आउट हो रखा है, चार बार विकेट है। नूर अहमद ने भी इवन दो बार आउट किया है एंड इवन नूर अहमद के अगेंस्ट में तो स्ट्राइक रेट भी काफ़ी कम है। उसके अलावा रसल जो है वो जोसेफ के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुका है, नारायण भी जोसेफ के अगेंस्ट में दो बार आउट और पोलार्ड को भी जोसेफ ने ही दो बार आउट किया। उसके अलावा दूसरी तरफ से देखा जाए चार्ल्स अगेंस्ट जेडन सील्स दो बार आउट हुआ है, तीन बार अकील हुसैन ने आउट किया है, बट सेवेंटी फोर बॉल में फोर्टी सिक्स रन है, तो ये देखा जा सकता है कि चार्ल्स अगेंस्ट अकील हुसैन उतने रन नहीं बनाता है और उसी चक्कर में कभी कभार विकेट भी गंवा देता है। बाकी भानुका राजपक्षे अगेंस्ट लिटिल दो बार और अगेंस्ट टीजे ब्रावो दो बार आउट हो चुका है। रोस्टन चेज की बात की जाए against Akeal Hosein and against Bravo यहाँ से दो दो बार विकेट है। उसके बाद में आ जाते हैं भाई अपनी टीम के ऊपर। टीम में देखो ऐसा है कि चारों विकेट कीपर इंपॉर्टेंट है तो अपन ने चारों को रखा है, Andries Gous, Tim Seifert, Nicholas Pooran, Johnson Charles. अगर किसी के ऊपर रिस्क लेना है तो फिर वो यहाँ से गोस रहेगा जिसको आप हटा सकते हो। बाकी फाफ डु प्लेसिस है नारायण, रसल वीस, उसके बाद में नूर अहमद, सलम खिल एंड then यहाँ से जोसेफ को पिक किया हुआ है। कैप्टन किया मैंने नारायण को, वाइस कैप्टन किया मैंने यहाँ से निकोलस पूरन को। बाकी वाइस कैप्टन आप निकोलस पूरन को हटा के किसी और के साथ में भी जा सकते हो, जैसे कि अगर रिस्क लेना हो तो I think Alzarri Joseph काफ़ी बेहतर ऑप्शन है और रिस्क लेने के लिए ही आंद्रे रसल भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। क्यों? क्योंकि हेड टू हेड रिकॉर्ड रसल के काफ़ी ज़्यादा बेहतर थे। तो ये जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।